के करीब जिले हैं जहाँ पर कि ये पॉजिटिव केसेस पाए गए हैं, उनमें बाकी सारी सर्विसेज को रोकते हुए खाली इसेंशियल सर्विसेज ही ऑपरेट करें, उसके लिए स्टेट गवर्नमेंट आदेश जारी करे। साथ ही ये भी डिस्कशन हुआ है, ये भी निर्णय लिया गया है कि स्टेट गवर्नमेंट इस लिस्ट को अपने असेसमेंट के तहत बढ़ा भी सकती है। जितनी भी ट्रेन सर्विसेज हैं इंक्लूडिंग सब अर्बन रेल सर्विसेज, वो 31 मार्च तक के लिए स्थगित की जाती हैं। मेट्रो रेल सर्विसेज को भी 31 मार्च तक के लिए स्थगित किया जाता है। इंटर स्टेट पैसेंजर ट्रांसपोर्ट, उसको भी 31 मार्च तक के लिए स्थगित किया जाएगा। मैं ये आप लोगों को फिर बताना चाहूँगा कि ये सारे मेजर्स टेम्प्रेरी मेजर्स हैं और ये बहुत वाइटल हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपना चेन ऑफ ट्रांसमिशन को तोड़ सकें। और साथ में ये भी हमें ज्ञात होना चाहिए, ये भी हमें समझना चाहिए कि जो हमारा janta curfew हमने आज किया ये उसका एक नेचुरल, एक लॉजिकल एक्सटेंशन भी है। इसके साथ ही स्टेट्स को ये भी कहा गया है कि आप जब ये लॉकडाउन की स्थिति इन पर्टिकुलर जिलों में जहां पर ये पॉजिटिव केसेस आए हैं, उस समय में आप जो भी रिक्वायर्ड मेजर्स हैं, पर्टिकुलरली जो हमारे पुअर और डिसएडवांटेज सेक्शंस के लोग हैं, उनको कोई तकलीफ ना हो, उसके बारे में भी रिक्वायर्ड एक्शन स्टेट लेवल पर लिया जाए। इसी के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑलरेडी लेबर मिनिस्ट्री और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को इस बारे में आदेश जारी करने के लिए भी बोल दिया है। एक और मुख्य अंश जो आज स्टेट सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरीज के और स्टेट हेल्थ सेक्रेटरी के साथ मीटिंग में आया था, वो ये था कि हमने स्टेट को कहा है कि वो अपनी capacity to manage positive cases जब भी वो कभी आए उसको रैंप अप करने के लिए रिक्वायर्ड एक्शन ले और हर स्टेट अपनी स्टेट में डेडिकेटेड ईयर मार्क्ड फैसिलिटीज बनाए जो कि कोविड नाइन्टीन केसेस को मैनेज करने के लिए तैयार हो और उन फैसिलिटीज को इमीडिएटली रेडी करे कि कोई भी केस आए हम उनको केसेस को मैनेज कर सकें। धन्यवाद।
आप कुछ बोलना चाहेंगे सर? एक क्वेश्चन है।
के ब्रेक करने के लिए सबसे आसान तरीका है आइसोलेट करना उनको। जैसे ही वो आइसोलेट हो जाएंगे तो वो वायरस नहीं, अ, स्प्रेड होने की उम्मीद कम है हम लोग को, क्योंकि जैसे कि हम लोग जानते हैं कि वायरस हवा में तो नहीं है, मगर जो हम ज़रा सा बात कर रहे हैं तो ड्रॉपलेट्स जो गिरती हैं उस ड्रॉपलेट से ट्रांसमिशन होता है और बहुत ही इफ़ेक्टिव ट्रांसमिशन होता है, क्योंकि ये वायरस बहुत स्ट्रॉन्ग है ट्रांसमिशन करने में। तो इसकी जिसे आप, अ, इन्फेक्टिविटी बहुत ज़्यादा है इस वायरस की, तो इसलिए उनको आइसोलेट करना बहुत ज़रूरी है। और, अ, भारत सरकार ने इस पे सारे ध्यान दिए हैं, चाहे प्रधानमंत्री के यहाँ से हो, चाहे मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के यहाँ से हो, चाहे आईसीएमआर हो, चाहे सारे बाकी सारे विभाग जो सिविल एविएशन और होम और सारे सारे विभाग इसमें लगे हुए हैंगे, डिफेंस वगैरह सब लगे हुए हैं। और कैबिनेट सेक्रेटरी इसकी मीटिंग रोज़ सुबह शाम के कब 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 कम कम से कम कई महीनों से, कई हफ्तों से ले रहे हैं इसके बारे में। और अभी तक जो भारत की स्ट्रैटेजी रही है वो आ, अच्छी रही है और हम लोग अच्छे रहे हैं और बहुत ज़्यादा मौतें भी नहीं हुई हैं, बहुत कम मतलब ये मौतें हुई हैं इसकी वजह से। तो इसके लिए आ, ये सवाल आता है कि इनको जो बाहर बाहर से आए हैं उनको पहली चीज़ है आइसोलेट करना। दूसरा सवाल आता है कि इनको टेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। जैसे मास स्क्रीनिंग हम लोग ने थर्मल तो की, तो उससे जिनको टेम्परेचर था उनको अलग अलग कर दिया, मगर टेस्ट का जो होता है वो स्वॉब टेस्ट होता है, उसमें हम लोग वायरस को टेस्ट करते हैं आरएनए को एक्सट्रैक्ट करके, और उसके लिए आ, हमारे भारत में क्षमता भी हम लोगों ने बढ़ाई है उसके लिए। और उस वायरस को टेस्ट करने के लिए, ये वायरस का टेस्ट जो है दो दिन कांटेक्ट के बाद से लेके चौदह दिन तक कभी भी पॉजिटिव हो सकता है। यदि आपने आज टेस्ट किया नेगेटिव है, पाँच दिन बाद पॉजिटिव हो सकता है, सात दिन बाद किया तो पॉजिटिव हो सकता है, चौदह दिन के बाद यदि आप करें तब नेगेटिव होने की उम्मीद है। इसमें बीमारी का समझना बहुत ज़रूरी है कि इस बीमारी में 80% लोग को हल्का ज़ुकाम जैसा बुखार होएगा और ठीक हो जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा वो पॉजिटिव हुए नेगेटिव हुए और ठीक हो गए। 20% में कुछ आपको खांसी, ज़ुकाम, बुखार हो सकता है, जिसमें से 5% को अस्पताल में भर्ती करने की ज़रूरत पड़ती है। और जो 5% अस्पताल में भर्ती होते हैं उसमें उनको सपोर्टिव ट्रीटमेंट ये दिया जाता है और कुछ में नई दवाएं आई हैं वो ट्राई की जा रही हैं, उनका भी रिज़ल्ट कुछ जगह इतना जादू नहीं है क्योंकि मौतें यहाँ भी हो रही हैं, चाइना में मौतें इटली में भी हो रही हैं, मौतें यूके में भी हो रही हैं, मौतें यूएसए में भी हो रही हैं। जब सारी व्यवस्था है उनके पास, इतने बड़े-बड़े देश हैं जिन्होंने बहुत ही तरक्की की है, उनके यहाँ भी वो डेथ को नहीं प्रिवेंट कर पा रहे हैं। तो हम लोग को फोकस करना है कि अगर हम लोग आइसोलेट कर दें उस जो बाहर से आए हैं उनको 15 दिन के लिए, 14 दिन के लिए क्वारंटाइन कर दें, और यदि होम क्वारंटाइन भी कर रहे हैं तो उनको बिल्कुल दूर रखना है, कम से कम 1 मीटर या अलग कमरे में रहें तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। यदि कुछ लोग बच्चे आ गए हैं, अपने घर भी चले गए हैं कुछ, तो, तो उनको अलग कमरे में रहना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ यह है कि उनको टेस्ट करना की ज़रूरत तभी है जब उनको सिम्टम्स हों। यदि सिम्टम्स हो जाएं और टेस्ट पॉजिटिव है तब अस्पताल में भर्ती करने की ज़रूरत है। तो इसलिए इसको मद्देनज़र रखते हुए हमारे देश में हम लोग ने अस्पताल की तैयारी सारे स्टेट्स में करी है, जो कोविड के अस्पताल अलग हो जाएंगे, जिससे कि बहुत आसानी से ये समझा जाएगा कि इसमें कोविड का मरीज़ जाएगा और अन्य अस्पतालों में नहीं मिलेगा।